Bismillah ateş!
अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करने जा रहे हैं बारबरोस सीरीज़ के पहले एपिसोड का। एपिसोड की शुरुआत में एक बूढ़े आदमी को दिखाया जाता है और यह आदमी कुछ कह रहा होता है। ये कहता है कि मेडिटेरियन या कहें मेडिटेरियन सी एक बहुत ही ख़तरनाक समुद्र है जिसमें सल्तनत के सल्तनत ग़ुलाम बन गए, बहुत सारे जाबाज इस समुद्र में मारे गए, लेकिन कुछ ऐसे घुड़सवार भी आए जिन्होंने इस समुद्र को अपना कब्र नहीं बल्कि अपनी माँ की गोद समझी और इस समुद्र में कई किले फतह किए। इनमें से एक के चार बेटे थे। यहाँ पर उस एक बहादुर का नाम याकूब है और उनके चार बेटे इशाक, उरूज, हिजर और इलियास हैं। तो उन चार बेटों के बारे में दुनिया नहीं जानती थी, लेकिन इस जंग में सबसे पहले उरूज रईस उतरे और उरूज रईस के ही नाम से वो चारों भाई मशहूर हो गए। इन चारों भाइयों को कहा जाता है बारबरोसलार, जिन्होंने पूरे मेडिटेरियन में अपना सिक्का चलाया। उन्होंने काफ़ी सारे किले फतह किए और ये कहानी है उन्हीं चार भाइयों की जिनके सुल्तान और लुटेरे बनने में भी वक्त था। इसके बाद एक शिप को दिखाया जाता है जिस पे दो सिपाही बैठे रहते हैं, दोनों कुछ कर रहे होते हैं, जिसके बाद शिप पूरी तरीके से हिलती है और शिप पे जितने भी आदमी रहते हैं वो सब परेशान हो जाते हैं कि आखिर हो क्या रहा है। उसके बाद उरूज रईस की एंट्री होती है। ये एंट्री काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त थी। जब उरूज रईस बाहर आते हैं तब एक बार फिर से शिप हिलती है और उरूज रईस उन सबको इशारा करते हैं और फिर एक सिपाही सबको बताता है कि करना क्या है। उन लोग शिप की डायरेक्शन में थोड़ा चेंज करते हैं। उसके बाद उरूज रईस आगे बढ़ते हैं और अपने दोनों सिपाहियों से बात करने लगते हैं। तो कहानी ये है कि उरूज रईस के पास अपनी शिप नहीं है अभी तक और वो दूसरों की शिप में सिक्योरिटी का काम कर रहे हैं। मतलब जो भी सामान है, जो भी शिप है और जो लोग हैं उन सबको बचाने का काम करते हैं और उसके बदले पैसा लेते हैं। यहाँ पर एक आदमी है जो ओटोमन सुल्तान के लिए कुछ गिफ्ट्स लेके जा रहा है और उस आदमी ने उरूज रईस को पैसे दिए हैं ताकि उरूज रईस उसको सही से सही सलामत सल्तनत में पहुँचा दें।
जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेडिटेरियन सी में काफ़ी सारे लुटेरे हैं, इसलिए ये ज़िम्मेदारी उरूज रईस को सौंपी गई है। इसके बाद उरूज रईस पूरे शिप पे जितने लोग रहते हैं उन सबको हौसला देने के लिए उन सबसे बात करने लगते हैं। उनसे कहते हैं कि मैं आपसे कभी झूठ नहीं बोलता हूँ और आज भी झूठ नहीं बोलूँगा। समुद्र बहुत गहरा है, लेकिन आप सब जानते हैं दुनिया में तीन तरह के लोग होते हैं। एक वो जो राजा हैं, दूसरे वो जो राजा से डरते हैं और तीसरे वो जो राजा को डराते हैं, और हम वो हैं जो राजा को डराते हैं। तो इसलिए आप सबको डरने की कोई ज़रूरत नहीं। आज भले कोई लुटेरा हम पर हमला कर दे या फिर कोई बादशाह हम पर हमला कर दे, हम उस लुटेरे और बादशाह को भी दिखा देंगे कि हम कौन हैं। जिसके बाद जितने भी लोग रहते हैं वो नारा लगाना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर एक दूसरी शिप को भी उसके बाद दिखाते हैं जिस पे एक लुटेरा रहता है और ये जो सुल्तान की गिफ्ट्स रहता है उसको लूटने आता है। काफ़ी दूर पे इसकी शिप रहती है। यहाँ पर कुछ गुलामों को भी वो मार देता है वहाँ पर। और उसके बाद यहाँ पर उरूज रईस को फिर से दिखाते हैं। उरूज रईस को कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं कुछ कबूतरों की, और उनको ये काफ़ी अजीब लगता है कि मतलब ये आवाज़ें आखिर आ क्यों रही है इस समुद्र में। और असल में ये आवाज़ें कुछ आदमी निकाल रहे होते हैं उस लुटेरे को बताने के लिए कि उरूज रईस की शिप आ चुकी है, अब हम लोग इसको लूट सकते हैं। जिसके बाद एक आदमी की एंट्री होती है जिसका नाम इलियास रहता है। ये उरूज रईस के सबसे छोटे भाई रहते हैं। ये ऊपर शिप पे आ जाते हैं और उसके बाद उरूज रईस को समझ में आ जाता है कि हमला होने वाला है, इसलिए उस सुल्तान के आदमी को बता देते हैं कि आप जाके अंदर चले जाइए, हमला होने की चांसेस हैं। तो इसके बाद वो आदमी अंदर चला जाता है, इलियास को भी बता देते हैं। सामने उस आदमी को दिखाया जाता है जो लुटेरा रहता है। उस आदमी को शिप दिख जाती है उरूज रईस की। उन लोग पूरी तरीके से तैयार हो जाते हैं। वो कहता है कि जैसे ही शिप दिखे वैसे ही गोला मारना शुरू कर देना। जिसके बाद उरूज रईस को भी शिप दिख जाती है। उरूज रईस देखने जाते हैं कि आखिर कहाँ पर है, मतलब क्या कर सकते हैं हम लोग। तो इलियास उनको बताता है कि यहाँ से बाहर निकलने का कोई चांस नहीं है, हम लोग को डायरेक्ट उनसे लड़ के जाना पड़ेगा। इसके बाद उरूज रईस सबको हुक्म देते हैं कि सारे तोप तैयार करो, सारे कैनन्स तैयार करो, बारूद भी डाल दो उसमें और सब लोग जंग की तैयारी करो।
जिसके बाद वो दोनों शिप एक दूसरे के सामने आ जाती है और जो लुटेरों की शिप रहती है उससे हमला शुरू हो जाता है। उरूज रईस अभी बोलते हैं कि रुके रहो, हमला नहीं करना है, जिसके बाद भी हमला करते रहते हैं पायरेट वाले और उसके बाद भी उरूज रईस यही कहते पाए जाते हैं कि अभी रुको। लेकिन जब उरूज रईस बोलते हैं कि हमला करो तो उसके बाद जो लुटेरे रहते हैं उनकी हालत ख़राब हो जाती है, उनमें से काफ़ी सारे मर जाते हैं और हमला करने के लिए उन लोग के पास अब कोई चारा बचता नहीं है, तो वो उरूज रईस की शिप को गिराने की कोशिश करते हैं, अपने शिप की तरफ लाने की कोशिश करते हैं और उस पर कूदने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग रस्सी से कूदते हैं, कुछ लोग आ, ऐसे ही जंप कर देते हैं और कुछ लोग पटरे लगा के कूद जाते हैं। जिसके बाद हमला शुरू हो जाता है दोनों तरफ से और कुछ देर लड़ने के बाद उरूज रईस बहुत लोगों को मार देते हैं जान से। जिसके बाद इलियास को भेजते हैं कि जाके देखो सुल्तान का आदमी कैसे है। तो वो जब जाते हैं तो अंदर पता चलता है कि जो सुल्तान के आदमी के साथ दो आदमी आए थे वो दोनों गद्दार थे और उस आदमी को मारने जा रहे थे। जिसके बाद इलियास आके उन दोनों को मार देता है और सुल्तान के आदमी को बचा लेता है और उरूज रईस जाके उस कमांडर के मेन आदमी को मारते हैं और उस कमांडर को फांसी चढ़ा देते हैं उसी शिप पर। इस फाइट सीन में दो या तीन सीन मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। एक सीन जब उरूज रईस अपने हाथ मलते हैं और दूसरी सीन जब उस कबूतर वाले को, मतलब जो आवाज़ निकाल रहा था, मैसेज भेज रहा था, उसको मारते हैं। यहाँ पर हो क्या रहा था कि उरूज रईस ने सबको शांत होने के लिए कहा और हल्की सी सिर्फ आवाज़ आई थी उस कबूतर वाले की और उन्होंने मार दिया उसको और वो मर गया। ये काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त सीन थी। और जब उसके बाद जब लास्ट में जब उस कमांडर को गले कमांडर के गले में रस्सी बांधी और उसको ढकेल दिया शिप से, वो भी काफ़ी अच्छी सीन थी। तो मुझे ये फ़ाइट सीन काफ़ी अच्छी लगी। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसी लगी। इसके बाद एक शहर दिखाया जाता है जिसका नाम रहता है मिदिली और यहाँ पर इशाक रईस, मतलब उरूज रईस के सबसे बड़े भाई, अपने भाई हिजर का इंतज़ार कर रहे होते हैं और यहाँ पर उनके दो बच्चे दिखाए जाते हैं, उनकी बीवी दिखाई जाती हैं और एक और आदमी दिखाया जाता है। इन लोग यहाँ पर मजाक और मस्ती कर रहे होते हैं और इशाक रईस यहाँ पर काफ़ी सीरियस रहते हैं। तो इसके बाद हिजर रईस को दिखाया जाता है। हिजर रईस एक शिप पर मिली दिली की तरफ जा रहे होते हैं और वहाँ पर एक आदमी आता है और उनके जेब से कुछ चुराने की कोशिश करता है, जिसके बाद हिजर रईस उसको मार के पीछे ढकेल देते हैं और वहीं पर जो एक सामान लदा होता है रस्सी से वो नीचे आने लगता है, जिसके बाद हिजर रईस उसको बचाते हैं और वो आदमी कोस्तास रहता है एक उस शिप का कैप्टन। तो वो कैप्टन बोलता है कि मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था, अभी मेरी जान चली जाती। तो उसके बाद हिजर रईस कहते हैं कि नहीं, मैं ऐसा नहीं चाहता था, मुझे पता नहीं था कि आप हैं। तो उसके बाद वो कैप्टन कहता है कि तुम अपने भाई उरूज की तरह हो, अपने बड़े भाई उरूज की तरह हो, तुम ये किताबों में कहाँ फंस गए, तुम ये सब ट्रेड वगैरह मर्चेंट मत बनो, तुम अपने भाई के साथ उरूज के साथ तुम शिप पे लड़ाई कर सकते हो। इसके बाद वो बोलते हैं नहीं, मैं उरूज की तरह नहीं हूँ। और ये लोग बात करते रहते हैं। फिर उसके बाद उरूज रईस को दिखाते हैं अपनी शिप पर। उरूज रईस वहाँ पर खड़े होते हैं। उसके बाद वो सुल्तान का आदमी आता है और उनको उरूज रईस के नाम से पुकारता है। तो उरूज रईस कहते हैं कि मुझे आप रईस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मेरे पास तो अभी कोई शिप भी नहीं है। तो उसके बाद वो सुल्तान का आदमी कहता है कि नहीं, मैंने तो सुना था आपके भाई से, इलियास से सुना था, वो आपको बुलाता रहता है आगा रईस, तो मुझे लगा आप के पास शिप होगी तो इसलिए मैंने आपको उरूज रईस पुकारा। तो उरूज रईस कहते हैं कि मेरे और मेरे भाई का बचपन से सपना रहा है कि हम लोग एक छोटी सी शिप खरीदें, तो इसलिए वो मुझे रईस बुलाता रहता है। जिसके बाद उरूज रईस कहते हैं कि आप मुझे बाबा उरूज कहकर पुकार सकते हैं। तो वो आदमी, सुल्तान का आदमी उरूज रईस से कहता है कि हाँ बाबा उरूज, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मेरी जान बचाई। और उसके बाद उरूज रईस कहते हैं कि मैंने जो पैसा लिया था आपसे उसको मैं हलाल बनाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि अगर मैं आपको ना बचा पाता तो वो पैसा हराम हो जाता मुझ पर, तो इसलिए मैंने आपको बचा लिया। और उनसे पूछता है कि आप मतलब दुकानदार से जब सामान ख़रीदते हैं तो आप उसको शुक्रिया कहते हैं? तो वो बोलते हैं कि हाँ मैं कहता हूँ। तो उसके बाद उरूज रईस और इलियास हंसने लगते हैं और यहाँ से उरूज रईस नीचे चले जाते हैं और फिर अपने सिपाही के पास पहुँचते हैं। तो जितने भी सामान मिलते हैं उन सबको डिस्ट्रीब्यूट किया जा चुका रहता है और कुछ दो सामान, दो या तीन कुछ सामान बचते हैं।
दो लोगों को देना रहता है, एक उरूज रईस को कुछ देना रहता है और एक और सिपाही रहता है। तो उरूज रईस कुछ पैसे उठाकर उस आदमी को दे देते हैं और एक छोटा सा सामान जो बचता है वो उरूज रईस खुद रख लेते हैं। जिसके बाद हिजर पहुंच जाते हैं अपने बड़े भाई के पास और आके सबसे पहले उनके बच्चों से मिलते हैं, उन सबको कैंडीज़ देते हैं और फिर जाके अपने बड़े भाई से मिलते हैं, अपनी भाभी से मिलते हैं और अपने दोस्त से मिलते हैं। जिसके बाद इशाक रईस से बात करने लगते हैं हिजर और वो ये कहते हैं कि आ, मैं यहाँ पर रहने आया हूँ, आपके साथ काम करने आया हूँ। जिसके बाद इशाक रईस काफ़ी खुश हो जाते हैं। वो बोलते हैं कि मुझे पता था कि तुम उरूज और इशाक, तुम उरूज और इलियास की तरह नहीं हो। तो उसके बाद ये दोनों फिर गले मिलते हैं और उसके बाद एक नई जगह दिखाई जाती है जिसका नाम है अलेक्जेंड्रिया। अलेक्जेंड्रिया दिखाई जाती है, ये एक शहर रहता है। उसके बाद यहाँ पर इस शहर को पूरी तरीके से दिखाते हैं, यहाँ पर जितना भी कारोबार हो रहा है, यहाँ पर जितने भी स्लेव्स बेचे जाते हैं और ऐसे ही पूरा शहर दिखाते हैं। ये काफ़ी बड़ा शहर रहता है, हमने ट्रेलर्स में भी देखा है। और यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि आ, याकूब के जितने भी बेटे हैं, याकूब आगा के जितने भी बेटे हैं, चार बेटे, उनकी दो पार्टीज़ बन चुकी हैं। एक तरफ उरूज और इलियास और दूसरी तरफ इशाक और हिजर। लेकिन बाद में इन दोनों, इन दो पार्टी मेरे हिसाब से एक ही हो जाएगी, लेकिन अभी तो दो पार्टीज़ हैं। और इशाक रईस नाराज़ हैं उरूज रईस से क्योंकि वो छोड़ के भाग गए हैं। और यही मतलब बहुत मज़ा आने वाला आगे। और इसके बाद ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। बाकी का पार्ट मतलब ये एक बोलम ढाई घंटे का रहता है, लेकिन मैंने अभी तक 45 मिनट तक ही आ, डिस्कस किया है इस वीडियो में। तो मतलब एक बोलम में हम लोग तीन एपिसोड डिस्कस करेंगे। पहला एपिसोड हो चुका है, बाकी दो एपिसोड जल्द ही मैं रिलीज़ कर दूंगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिए। और मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना कि इस एपिसोड में आपको सबसे अच्छा क्या लगा, और ये भी कि आपने बारबरोस का पहला एपिसोड देखा या नहीं। ठीक है, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि बारबरोस कैसे देखें तो मैं वो आप सबको बता सकता हूँ। भले आपको उर्दू सबटाइटल में देखना है या इंग्लिश सबटाइटल में। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.